हलो प्रेंज विल्कम बैक तो माई चैनल प्रेंड आप लोगों के लिए एक नई रेस्पी लेके हम आ गया फ्रेंड आज हम जा रहे हैं गाजर खलुगा बनाने जो आप किसी भी ओकेजन में गाजर खलुगा यह बना सकते हैं जो बहुत स्वादेश्ट और टेस्टी बनके त्यार होता है फ्रेंड अगर चैनल पर नहीं है तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा जिससे आपको वीडियो की नई नोटिफिकेशन मिलती रहे फ्रेंड तेहां पर देख सकते हैं कितना यमी लग रहा है आप लोग जरूर एक बार बना के देखिएगा और आप लोग वीडियो को पूरा वाच करिएगा तो चलिए फ्रेंड गाजर खलूब बनाना इस्टार्ट करते हैं तहां पर गाजर खलूब बनाने के लिए एक किलो हमने गाजर ले लिया है गाजर को अच्छे से दो लिया है साब कर लिया है इसका चीद का भी निकाल लिया प्रेंड तो चलिये इसको ग्रेट कर लेते हैं गाजर को थाो टेह प्रेल करने के लिए प्रेंड घे दो जिएमटे वाले से को लाओ या इसंदिए फरasında हां जई एक मैं नहीं है देख और हम सभी गाजर को ग्रिये ग्रेंड लेंगे देखिए परेंट सभी गाजर को ग्रेंट कर लिया हमने तो चलिए परेंगे गाजर खरुबर बनाने के लिए लिए फौकलब फिर मेन को गयाघर कर दिया है है इसमें थो बड़े चमदगी डाल देते हैं देसी घी गरम हो जाए गी गरम हो चुका है अब इसमें हम गाजर को डाल देते हैं अब इसको अच्छे से चला देते हैं मिला देते हैं कि गैस कहीं पर मीडियम रखना है कि प्रेंड यह बहुत स्वादिश गाजर खल्वबन के त्यार होता है इसको आप घर में असानी से बना सकते हैं कि अब इसको हम वीश-वीश में डग के ऐसे चलाते रहेंगे कि गैस को मीडियम में रखेंगे गाजर का लुए बहुत लोगों को पसंद रहाता है सभी कप देवरेट रहता है गाजर का लुए असानी से बन भी जाता है इस समय ठंडी का मौसम है तो गाजर भी अच्छी आती है घर में असानी से बना सकते हैं अब इसमें हम दूट डाल देते हैं यह पर आधा किलो हमने दूट डाला है यह देखिए फुल मलाई वाला डाले है इसको अच्छे से चला देते हैं कि अच्छे पर देखिए पर इसको धंग देते हैं वीच वीच में चलाते रहेंगे इसको कि अच्छा के वीच देते हैं यह देते हैं अब इसमें हम सक्कर डाल देते हैं एक कप हमने सक्कर डाला है अगर आपको ज्यादा मीठा पसंद है सक्कर ज्यादा कर सकते हैं तो देख सकते हैं इसको अच्छे से मिला देते हैं सक्कर को भी इसको पकने देते हैं गर्सक्रियां पर तेज करते हैं जिससे सक्कर जो है तो अच्छे से पक जाए और दूद्र भी जो डाले हैं भी अच्छे से पक जाए यह देखे परें तो देखिए दू धौसकर अच्छे से पक चुक है देख सकते हैं अब इसमें हम खुवाई डाल देते हैं यहां पर हमने 100 ग्राम खुवा लिये हैं इसको अच्छे से डाल के चला देते हैं अब इसमें हिलाई ची पाउडर डाल देते हैं इसको भी अच्छे से मिला देते हैं इस देखे अच्छे से मिला दिये हैं आप इसमें हम कुछ ड्राय फूट डाल देते हैं जो आपको ड्राय फूट पसंद दो डाल सकते हैं पिसमें हमने दर लड़ा कोट लिए है और डाल देते हैं इसको डाल के अच्छे से चला देते हैं देखे फ्रेंट गाजर का हलुए कितना टेश्टी बनके त्यार हो चुका है आप देख सकते हैं फ्रेंट मुह में पानी आ रहा ना कितना अच्छा बना हुआ है आप लोग एक बार जरूर बना के देखेगा अब इसमें हम प्रेटिंग कर देते हैं एक ताली में तो देख सकते हैं फ्रेंट सबसे पहले हम गाजर को ताली में रख देते हैं पिर इसके बाद हम खोवा उपर से रखेंगे इसके प्लेटिंग करेंगे यह देखिए इसको हम खोवा को जो है तो घर में ही बनाया तयार किया है अरग को पित्व यंगजर करें तो हब लोग जरूर बना यह बताइए गाजर भलो को कैसा लगा कि यह देखिए हुआ तो देखिए प्रेंड गाजर खर्वो बनके त्यार हो चुका है तो प्रेंड हमारा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा जरूर बताएए कमेंट करिएगा अगले वीडियो में फिर मिलेगे तब तक भाय थेंक्स पर वाचिंग